So hello everyone, आज हम डिस्कस करेंगे units and measurement. सो इसमें सबसे पहली चीज़ जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है, हमें इनकी ज़रूरत क्यों है, नीड ऑफ units. हमें units की ज़रूरत ही क्यों पड़ी? तो नीड units की ज़रूरत का क्या है, अगर हमें किसी भी चीज़ को मेजर करना है, फिजिकल क्वांटिटी को नंबर्स में एक्सप्रेस करना है, तो बिना units के हम उसको कर नहीं सकते। अगर जैसे हमारे पास एग्जांपल है, एक कंटेनर है, उसमें लिक्विड है, अब हमें मेज बताना है, और एक और दूसरा कंटेनर है, उसमें इससे ज़्यादा लिक्विड। हम ये तो बता सकते हैं कि इसके अंदर इससे ज़्यादा है, पर हम ये नहीं बता सकते कि इससे कितना ज़्यादा इसमें है या कितना कम इसमें है। तो और भी बहुत सारी हैं, जैसे हमें डिस्टेंस मेजर करने का, अगर हमें यहाँ किसी एक पॉइंट से इधर जाना है और दूसरा पॉइंट यहाँ है, तो हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सा डिस्टेंस बड़ा है, पर हम ये नहीं बता पाएंगे कितना बड़ा है। तो इन सब चीज़ों के लिए हमें units की ज़रूरत पड़ी। फिर ये हमें समझ आ गया कि हमें units की ज़रूरत क्यों पड़ी। अब दूसरी है कि अब units को जो अब जो फिजिकल क्वांटिटी उनको मेजर कैसे करेंगे। सो सेकंड थिंग क्या है, how to measure physical quantities. अब जो फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं, जैसे दो पॉइंट का डिस्टेंस या किसी एक बर्तन के अंदर फ्लूइड का वॉल्यूम, इन सबको मेजर कैसे करना है। तो सबसे पहले इसमें क्या करते हैं हम, हम करते हैं एक सेट ऑफ स्टैंडर्ड्स डिफाइन करते हैं। Set of standard.
सेट ऑफ स्टैंडर्ड से क्या मतलब है कि जैसे अगर एग्जांपल के तौर पे समझे तो हमने एक स्पेसिफिक डिस्टेंस के लिए हमने बोल दिया ये हमारा जो डिस्टेंस है ये मीटर है या ये यूनिट लेंथ की यूनिट है, ये वन यूनिट ऑफ लेंथ है। अब हम इसके कंपैरिजन में बता सकते हैं कि और बाकी को रिलेटिव कर सकते हैं कि ये इसके two times of the unit of length है। अब असाइन कर दिया, assign a unit to that standard. अब जो हमने स्टैंडर्ड बनाया है अब उसको हम एक यूनिट असाइन करेंगे। हमने बोल दिया, अब यूनिट असाइन करने का मतलब उसको कुछ नाम देना, हमने बोल दिया कि ये वन मीटर है। जैसे एग्जांपल से समझते हैं, असाइन ए स्पेसिफिक लेंथ, हमने स्पेसिफिक लेंथ ली और इसको वन बोल दिया, वन मीटर। अब क्या कर सकते हैं सकते हैं अब हम किसी भी लेंथ को, किसी भी और लेंथ को इस लेंथ के मल्टीपल्स में हम एक्सप्रेस कर सकते हैं। Now any other length is expressed as a multiple of this length. जैसे ये हमारा डिस्टेंस है और ये हमारा वन मीटर लेंथ है, तो वन टू थ्री फोर, तो ये फोर टाइम है वन मीटर का, तो ये कितना हो जाएगा four metre, four time of one metre. तो अभी ये भी समझ आ गया होगा जो units हैं वो डिफाइन किस तरीके से की जाती हैं, कि जैसे यूनिट है तो इसका फोर टाइम। चलो हम इसकी प्रॉपर डेफिनेशन से, फिजिकल क्वांटिटी, अगर हमारी कोई फिजिकल क्वांटिटी जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं क्यू से, उसको हम एक्सप्रेस कर सकते हैं एन एंड you. जो एन है इसमें ये क्या रिप्रेजेंट करता है, Magnitude of the physical quantity. ये उस फिजिकल क्वांटिटी का मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंट करता है और ये रिप्रेजेंट करता है यूनिट को। तो अभी जो हमारा प्रीवियस एग्जांपल था तो उसमें देखो फोर मीटर था, तो जो फोर था वो हमारा मैग्नीट्यूड था और ये हमारी क्या थी, यूनिट। अब हमारे पास बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटी हैं। So we have large number of physical quantity, हमारे पास large number of physical quantities हैं। अब जैसे एग्जांपल से देखें तो length, area, volume, speed, time, mass, force, acceleration, temperature. तो ये और भी करते जाएंगे तो हम करंट की या बहुत सारे ऐसे फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं। तब इन सब को units में फिजिकल क्वांटिटीज़ के हर एक के लिए यूनिट डिफाइन करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो हमने क्या किया, हमने इनको दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया, हमने दो पार्ट्स में कर दिया। जो कुछ थी उनको हमने, जो इंडिपेंडेंट थी, जो इंडिपेंडेंट थी और, और जो डिपेंड्स ऑन अदर्स, अदर या अदर डिपेंडेंट, डिपेंडेंट। तो जो इंडिपेंडेंट थी उनको बोला हमने fundamental, fundamental units. और इन units से जो डिपेंडेंट units थी, these can be express in terms of Independent quantities. जो डिपेंडेंट थी इनको हम किसकी हेल्प से, इंडिपेंडेंट क्वांटिटीज की हेल्प से इनको लिख सकते थे। सो, इसलिए इनका नाम पड़ा ड्राइव्ड। ये किन से ड्राइव की गई है? फंडामेंटल यूनिट से, ड्राइव्ड Units. ये हमारी fundamental units हैं और ये हमारी ड्राइव्ड Units हैं। अब जो ड्राइव्ड Units हैं वो ऑब्टेन कैसे की जाती हैं? Derived units are obtain by multiplication, multiplication या और division of power of the fundamental quantities. तो ये भी हम लिख सकते हैं, derived units are obtained by multiplication or division of power of fundamental quantities. ये उनकी पावर की फॉर्म में, जैसे हम एग्जांपल ले लेते हैं एरिया। एरिया को हम कर सकते हैं, जैसे अगर हमारी जो, तभी हम बेसिक fundamental units बता देते हैं, metre, KG, second, ampere, kelvin, mole और कैंडेला। तो अगर हम एरिया को करेंगे मीटर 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 की पावर टू, तो जो मीटर है वो हमारी fundamental यूनिट है, उसकी पावर टू हो गया, ये एरिया इसलिए ड्राइव्ड यूनिट हो गया। ऐसे ही हम्म, बाकी हम वॉल्यूम को भी देख सकते हैं। वॉल्यूम में metre cross metre cross metre, metre की पावर वो हो गया। या फिर स्पीड को देखेंगे तो combination of metre and time, multiply division metre division by time second. अब एक और चीज़ है इसमें, वो भी बहुत इम्पोर्टेंट है, डिफरेंट Units of measurement. अब मेनली हमारे पास जो डिफरेंट तीन टाइप के तीन मेजर सिस्टम है, एक है सी जी एस सिस्टम, एक है एफ पी एस सिस्टम और एक है एम के एस सिस्टम। अब सी जी एस में जो सी रिप्रेजेंट करता है वो सेंटीमीटर को, जी रिप्रेजेंट करता है ग्राम को और एस रिप्रेजेंट करता है सेकंड को। एफ पी एस में जो ये है ये फुट को रिप्रेजेंट करता है, ये पाउंड को रिप्रेजेंट करता है, ये सेकंड को रिप्रेजेंट करता है। और एम के एस में ये मीटर को रिप्रेजेंट करता है, ये एम के एस के रिप्रेजेंट करता है के जी को और एस रिप्रेजेंट करता है सेकंड को। जो एम के एस सिस्टम है इसको एस I units भी बोलते हैं। यहाँ पे जो एस आई है इसका फुल फॉर्म होता है सिस्टम इंटरनेशनल, सिस्टम इंटरनेशनल। अब ये सवाल आता है कि हमने why why M K S is use as S I unit, ये एक सवाल है। हम सी जी एस को भी कर सकते हैं, हम एफ पी एस को भी कर सकते हैं, पर हमने एम के एस को क्यों चूज किया? तो देखो इसके पीछे एक रीजन है। जो एम के एस यूनिट है ना, एम के एस, ये किस पे बेस्ड है? Based on decimal system. ये डेसिमल सिस्टम है कि जो मीटर है अगर उसको हमें किलोमीटर में कन्वर्ट करना है तो ये आ जाएगा। पर अगर हम एफ पी एस को देखें, इसमें फुट है, फुट डेसिमल सिस्टम पे वर्क नहीं करता। अगर एक, एक फीट को देखें तो कितना होता है, सॉरी बारह तीस सेंटीमीटर बारह इंच का एक फुट होता है। तो जो कन्वर्जन है वो इस टाइप से एक यूनिट से दूसरी यूनिट में डेसिमल में नहीं हो रहा है। तो इसलिए एम के सिस्टम को एम के सिस्टम को एस I system adopt किया गया था। सो, अब हम डिस्कस करेंगे हमारे जो fundamental units हैं। तो जो एसआई सिस्टम है इसमें सेवन बेसिक units अज्यूम की गई हैं, बाकी सबको ड्राइव यूनिट बोला गया है। सो, हम डिस्कस करेंगे एसआई units. सबसे पहले जो बेसिक क्वांटिटी है लेंथ है, यूनिट का नाम है मीटर और सिंबल है एम। सेकंड है मास, जिसकी यूनिट का नाम है किलोग्राम और सिंबल है केजी। थर्ड है टाइम, जिसकी यूनिट का नाम है सेकंड और सिंबल है एस। फोर्थ वन है इलेक्ट्रिक, यूनिट का नाम है एम्पियर और रिप्रेजेंट किया जाता है कैपिटल ए से। कुछ लोग इस चीज़ के ऊपर थोड़ा सा वो करते हैं कि लाइक चार्ज को हम बेसिक यूनिट कंसिडर करें, पर एसआई सिस्टम में एक बार इलेक्ट्रिक करंट को बेसिक यूनिट बोल दिया गया, फिर वही है। अब एक है टेम्परेचर। टेम्परेचर की जो यूनिट है वो केल्विन है, रिप्रेजेंट किया जाता है कैपिटल के से। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, जितना हम केमिस्ट्री में देखते हैं मोल में, सॉरी मोल उसका नाम है और सिंबल रिप्रेजेंट किया जाता है स्मॉल एम ओ एल से। और लास्ट जो है वो है luminous intensity. Luminous intensity means कोई चीज़ कितनी चमकदार है, या मतलब कितनी ज़्यादा वो ब्राइट है, तो उसको मेजर करने के लिए कैंडेला।
और रिप्रेजेंट किया जाता है सी डी से। तो ये तो हमारी बेसिक यूनिट हो गई। इनके साथ हमारे दो और डायमेंशनलेस यूनिट है, और वो किसकी यूनिट है? वो है एंगल्स की यूनिट। अब एक है प्लेनर एंगल और दूसरा है हमारा सॉलिड एंगल। तो पहले हम प्लेनर एंगल को समझ लेते हैं। फर्स्ट क्या है हमारा? Planar angle. प्लेनर एंगल की अगर हम डेफिनेशन देखते हैं कि एनी एंगल, जैसे ये कोई भी एक प्लेन के अंदर बना हुआ एंगल, दो दो लाइंस के बीच का एंगल, इसको हम बोलते हैं प्लेनर एंगल। ये सर्कुलर आर्क है। अब ये रेडियस, ये रेडियस। अब इसको मेजर कैसे करते हैं? जो प्लेनर एंगल होता है उसकी यूनिट होती है radian. Theta is equal to, ये सर्कुलर आर्क होती है S by R in radian. जैसे एक स्फीयर है या सॉरी एक सर्कल है, वो 360 डिग्री का एंगल बनाता है, तो ये कितना होता है? टू पाई आर इसका सरकमफ्रेंस, और रेडियस कितनी है? आर है। तो जो थीटा होगा वो कितना होगा? Two pi r by r, two pi. तो इसलिए बोला जाता है कि ये जो टू पाई है जो हम लिखते हैं, जिसको हम 360 के बराबर बोलते हैं रेडियन में, सॉरी डिग्री में।
Two pi is equal to two pi radian equal to three sixty degree. तो देखो अब यहाँ पे दो यूनिट है, एक रेडियन है एक डिग्री है। डिग्री मोस्टली यूज की जाती है, पर अगर न्यूमेरिकल्स में देखोगे तो रेडियन का ज़्यादा यूज किया जाता है। तो यहीं से हम कन्वर्जेंस फॉर्मूला भी देख सकते हैं। रेडियन को कैसे लिख सकते हैं, three sixty by two pi degree या one eighty by pi degree. और जो सेकंड होता है वो होता है सॉलिड एंगल। सॉलिड एंगल क्या है, जैसे ये हमारा इस केस में एक सर्कल था, उसमें क्या होता है, एक स्फीयर होता है और स्फीयर एक थ्री डायमेंशनल बॉडी है। रेडियस रेडियस, जो ये वाला एंगल होता है ना, इसको बोला जाता है सॉलिड एंगल, और इसको इस सॉरी इससे रिप्रेजेंट किया जाता है। ये डी ए एरिया हो गया। और जो सॉलिड एंगल होता है वो होता है D A upon R square, और जो इसकी यूनिट होती है स्तर रेडियन। ये दो और इम्पोर्टेंट क्वांटिटीज होती हैं जो हमें हम यूज करते हैं। अब हम इसके बाद देखेंगे प्रीफिक्स या यूनिट कन्वर्जन। प्रीफिक्सेस, सो जैसे हम बोल देते हैं, हमने बोल दिया वन मीटर। अब हम मान लो उसको हमें कन्वर्ट करना है कि अगर मान लो हमें बहुत सारा डिस्टेंस जैसे बहुत है तो मीटर डिस्टेंस, तो हम ऐसे लिखने में वैसे ही one lakh kilometre, one lakh metre, तो हम इसको क्या कर सकते हैं, हम इसको कन्वर्ट कर देंगे। इसको बोल देते हैं हंड्रेड किलोमीटर। ये लिखने में भी आसान है, या फिर बहुत छोटा डिस्टेंस है point zero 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 one, तो इनको कैसे लिख सकते हैं, जैसे या पॉइंट ज़ीरो वन मिलीमीटर या फिर point zero zero one centimetre, या फिर हम और करेंगे तो वन टेन माइक्रोमीटर। सो जो इसके आगे जैसे माइक्रो लगाया, यहाँ पे किलोमीटर लगाया या फिर सेंटीमीटर लगाया, तो जो सेंटी हो गया, मिली हो गया, किलो हो गया, मेगा हो गया, गीगा हो गया, ये सब है प्रीफिक्स, ताकि जो Units हैं। सो इस टाइप से हम प्रीफिक्स का यूज करते हैं कि अगर हमें बहुत बड़ी यूनिट है तो उसको हम एक दूसरी यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हैं, इसको चेंजिंग द यूनिट बोलते हैं। जैसे मीटर टू किलोमीटर और इधर की साइड मिलीमीटर या माइक्रोमीटर, इस टाइप से। सेम ऐसे कैसे केजी में, इधर की साइड टन में, इधर की साइड देखेंगे तो ग्राम में, मिलीग्राम, इस टाइप से।